हेलो दोस्तो नमस्कार मैंकित भाटी रोजगार विदन के चैनल में आप सभी का एक बार फिट स्वागत करता हूं दोस्तो यह बहुत बहतरीन कोशन जिनमें आपको अक्षर समस्या आ जाएंगी उस टाइप के कोश्चन्स ले हैं एक किलास साइद अभी और भी है क्योंकि व उन सब को इतनी गती से पाइप चल रहा है वो सब मैं अगली क्लास में ले लूँगा क्लास फोर में तो बाकी इनको समझिएगा यह पहला जो कुश्चन आपको दिखाई दे रहा है कल मैंने आपको कुश्चन जो कराए थे वो कराए थे एक भर रहा है एक खाली कर रहा है उस तरह के बारी बारी भी तो वो बहुत आराम से आपको समझ में भी आ गए थे अब क्या है दो भरने वाले और एक खाली करने वाला तीन नल है तीनों भरने वाले हो तो कोई टेंसन नहीं कल भी कराया था गुश्चान लेकिन दो भरने वाले एक खाली करने वाला ऐसा लिए है पी को एक मिनट के लिए खोला जाता है उसके बाद क्यूं को एक मिनट के लिए खोला जाता है फिर आर को एक मिनट के लिए खोला जाता है फिर टैंक भनने तक इस पज़ती को दोराया जाता है इसका मतलब यह एक ह Electric Elite track141 के लिए तीनों चल रहे हैं बात समझ में आई चलिइ अब देखते हैं की इसको करते कैसे हैं ठीक है कल ने का तो कर लिया था तीन का नहीं किया तो तीन का अब देख लेते हैं आजो कि कुई अब बहने वाला है 15 में ये बहने वाला है 45 में और सी खाली करता है तीस में ये खाली कर रहा है फिर हमने देखा कि हम आगे तो ऐसे ही करते हैं संख्याओं को देखके अंदाज लग जाता है कि हाँ LCM ही निकलेगा इनका सही चल रहे हैं अब तक तो 45 उपंद्रे चिक्के 90 ये एक मिनिट के अंदर छे टैंक भर सकता है ये एक मिनिट के अंदर दो भर सकता है और ये एक मिनिट के अंदर तीन खाली कर सकता है ये खाली है खाली माइनस का निसान दे दो अगर यह तीनो एक एक ऐसे चलें तो आप समझते होंगे कि छेर दो आठ जुडेंगे और आठ में से तीन जाएगा यानि पांच यह जो पांच आया है यह जो पांच है यह कब है यह तीन मिनट के अंदर काम हो रहा है तीन मिनट में ये काम हो रहा है तीन मिनट के अंदर पाँच टैंक भर रहे हैं हमें 90 टैंक भरने हैं पाँच टैंक भरे खाली नहीं हुए खाली करने वाले की स्पीड यह थी पाँच टैंक भर रहे हैं और तीन मिनट में भर रहे हैं ठीक है तो अब क्या है कि यह जो भरने वाली चीजे हैं कल जो हमने घटाया था कि जो भरने वाला था उसको माइनस कर लिया था एक बार लेकिन इस बार आज भरने वाले भी दो हैं तो दोनों को ऐसे माइनस इसमें नहीं करते हैं इसको ही माइनस करना है आपको इसको जो मेंसे 5 अगर मैं घटा दूं तो रह जाता है कितना 85 पांच घटा नहीं आपको पांच ठीक है तो इन 85 तक काम चलेगा ऐसे 85 तक काम तीन वाले में बता रहा हूं भी मैं तो 85 तक काम चलेगा ऐसे इसी स्पीड से तो आप देख रहे हैं कि 85 तक इसी स्पीड से चलेगा तो मैं देखू 85 में भाग देके पांच का तो मैंने देखा 17 मिनिट आया और 17 मिनिट का मतलब यह 3 17 मिनिट नहीं है यह 17 बार 17 बार ऐसा काम होगा पांच 5 5 17 बार बनेंगे इसमें से तो 17 बार इसका मतलब 51 मिनिट लग चुके हैं 5 मिनेट तो अप तक लग चुके हैं लेकिन टेंग अभी पूरा नहीं भरा है अभी कितना खाली है 5 खाली है अभ इस 5 को भरेगा कौन किसकी बारी यह जल्दी बताओ अरे भाई आप देख रहे हैं मिनQueen-ट हो चुक के овалиगा सी पर 32 कि स्की बारी आएगी एक ही और एक इतना भरता है मिनट के अंदर छै तोब पाँचवर हुक्ष जाएगा और यह मिनट और लगाए क्योंख तेंक बच रहे हैं और यह 6 तैंक भरता है एक मिनट के अंदर तो 5 बटे 6 मिनट इसको और लग जाएंगे और उत्तर हो जाएगा 51 सही 5 बटे 6 मिनट बस यह करना था इसको शन के अंदर ठीक है तो 51 सही 5 बटे 6 आपका अंस्वर है ठीक है भाई अगले कोश्चन पर चलता हूं तो इसमें क्या करना है फिर से बता रहा हूं कि जब 3-7 होंगे निटे जब दो थे तो इसको घटाते थें तुछ तीन नहीं तो इसको घटा लीजिए जो बचा है उसको इसी तावन मिट लग गए पाँच इससे बच रहे उसको करेगा कौन बारी एक ही इसलिए पाँच बटे च्छे का भाग ठीक है अगर यह बी की बारी होती पाँच बटे दो इस पर होता ही नहीं फिर काम क्योंकि पाँच बच रहे हैं दो ही भर पाता है चलो ठीक है बहुत अच् में भरते हैं ठीक है और दोनों पाइप एक साथ खोल दे जाएं तो कितने समय बाद एको बंद करना होगा कि टंकी पूर्ण ते 25 मिनट में भर जाए ऐसा सवाल काम समय में नहीं बनता यह special सवाल है पाइप टंकी का तो आप आप देखेंगे यह भी बहुत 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 आसान भी है आप देखेंगे और पूछा हुआ भी है कैई जगह 36 और 45 मिनट में भरने वालें दोनों ही इसके आगे मैं कर दूंगा 186 पंजे और 45 चौका तो यह एक मिनट में इतना भर देंगे एक मिनट के अंदर अगर दोनों एक साथ चल जाए तो क्या एक साथ ही चले हैं बिलकुल एक साथ क्योंकि दोनों ही भरते हैं तो एक मिनट में नो टेंक भर देंगे यह अगर कहें दोनों मिलके पूरे टेंक कितने दिन भर देंगे नौका भाग 1802 काम खतम 20 मिनट में ठीक है लेकिन ऐसा नहीं है बीस मिनट में तो टेंक भर जाएगा वो तो हमें पता पर दोनों एक साथ चलें तो अब उसे टेंक बीस में नहीं भरना उसे टेंक भरवाना पच्चिस मिनट में और एको बीच में बंद करा गया इसका मतलब पच्चिस मिनट तक कौन सा चला बताओ एक बात एको कितने समय बाद बंद कर दिया इसका मतलब एको तो बंद करा यह बीच में तो बी को कहीं नहीं बंद किया ग नहीं गैसे मस पूरे टाइम में तो वी ने जो असी के एने भरे होंगे दो बताऊ आप एने भरे होंगे की और एक मिनट में कितना बरता नहीं और इक समय को असी को कितनी देर में भररकर रजैंदा होगा खुद बताओ यह जब इसके साथ चला था तो ए ने कितनी देर काम किया तो ए का समय देखूं असी को भरने में क्योंकि एक को पांच एक मिनट में पांच भरता है असी को भरने में सोले मिनट में अपने काम है करके और भाग जाएगा अर्थाथ 16 मिनिट बाद एको बंद कर दो उसका काम खतम है ठीक है 16 मिनिट बाद एको बंद कर दो उसका काम खतम है यही तो पूछा है उसने एको कितनी देर बाद बंद किया गया होगा क्योंकि एसे काम ही कितना कराना है वो देख लिया हमने किलियर है बात समझ में आ गई सबको ठीक है बहुत आसान कोश्यन था बहुत अच्छा भी है फिर से समझाना हो तो बता देख रहो ठीक है पर यह अच्छा कोश्यन है खुद कर लेना प्रैक्टिस कर लेना तब ही कर पाओगे जो एक आध बार कर लोगे तीन पाइप है ए पाइप यह रहा तीन घंटे में भड़ता है इसका मतलब देखिए क्योंकि यह तीन घंटे 45 मिनट आगे एक घंटा तो मैं सबको मिनट में बदल लेता हूं तो यह 180 मिनट तीन घंटे मिनट में कनवर्ट कर दिया मैंने सारा कोई दिक्कत नहीं है और बी न मिनट में 180 प्लस 45 इसका मतलब 225 और सी ने एक घंटे में खाली है क्या एक घंटे में खाली कर देता हूं वह भी देख लंगे क्लियर बात यह बताओ यह समझ माये कहां से आये हैं अरे यह तीन घंटा 180 लिग दिया यह तीन घंटे 45 मिनट था तो 225 लिग दिया और यह क्या था एक घंटे में खाली तो यह 60 लिग दिया तो मिनट में इसलिए बतले आप क्यों जी तीन घंटे 45 से ही करते तो वह सही बटे में बनाना पड़ता फिर उसका LCM आपके लिए बाहरी पड़ता हो जाएगा ऐसी बात नहीं है ठीक है पर ऐसे ही कर लो ज़्यादा बड़ी ह चौका ही होते हैं दो सो पच्चिस चौका और साठ से एक टेगा पंद्रे बार ठीक है चलिए भाई बहुत बढ़िया बहुत अच्छे से समझ में भी आ रहा है यहां तक तो यह दोनों तो भरने वाले और यह खाली करने वाला देगा खाली करने वाला कितना फास्ट है इस तो खाली रहेगा हो कभी भर नहीं सकता क्योंकि देखो खाली करने वाला पंद्रे खाली कर दे एक मिनिट में पंद्रे डिबान यह जो पांच भरे चार बरे बताओ तो कहां इतिक पाएंगे इसके सामने अब आप आजाओ तीनो नलो को देखिए अगर यह बोलता कुश्चन पता कैसे बनाता है अगर तीनो को एक साथ भरे में खोलेगा या खाली में तो खोली नहीं सकता टेंक भरेगा नहीं तो अब ऐसे सवाल में जहां खाली करने वाला तेज होता ना वो बोलता हमेशा तीनो टेंकों को भरे ह तेंक में थैनों नलों को भरे हुए टेंक में खोल दिया गया है अब टेंक कितनी देर में खाली हो जाएगा जब ऐसी स्पीड होती है तो भरे टेंक में खुलता है यहां पर भरा टेंक नहीं है यहां पर पहले टेंक को भर वा रहा है? किससे? A और B से वो देखो कितना भर पाएंगे बिचारे है तो पहले उनसे भर वा लो और फिर तो आगे खाली हो, जब एक बार C चालो हो गया तो फिर तो खाली है पर भर नहीं सकता यही कह रहा है तो देखो तीनों नलों में पहले नल को एक बजे फिर दूसरे को दो बजे और तीसरे को तीन बजे खुल दिया गया मतलब बंद नहीं करा कोई से कभी सोच रहे हो तो तीन बजे तक मैं कंडिशन देखू तीन बजे क्या कितने डब्बे भर जाएंगे तीन बजे तक तीन बजे एक बार सी चालू हो गया फिर सब की वाट लगा देगा ठीक है तो इसका मतलब तीन बजे तक सी जब तक चालू हुआ तब तक देख तो लें कितने डब्बे भर दिये विचारों ने तो ये जो है एक बजे ही चालू कर दिया था एक बजे चालू कर दिया था तो इसका मतलब दो गंटे तो दस हैं 120 क्या अरे हाँ मिनट में चल ला काम 120 मिनट बिलकुल 2 गंटे तक क्योंकि ये मिनट के काम है ये एक मिनट का ही तो काम है और 2 गंटे तक ये चल चुका तो 120 मिनट में कितने 600 डिब्बे भर देगा बहुत बड़ी है चला 600 डब्बे भर देगा कि नहीं खुद बताओ चलो और ये चला है मातर एक गंटा ये 60 भरता है क्योंकि दो बुजे चालू हुआ है तो एक गंटा ही चलेगा ये कितना भर लेगा जब तक 240 भर लो अब आने वाला तो ऐसे भर लिए इनने ठीक तो ये दोनों तो इतना डिब्बे भर चुके अब जब तक C चालू हुआ तो C के चालू होने तक डब्बे कितने भर गए 840 अब 840 खाली करना आपको खाली नहीं मतलब आप 3 चलाने 840 में 3 चलाने 3 का भाग दे तो उत्तर आ गया 840 में 3 ये दोनों जोड़ो 5, 4, 9 और माइनस 15 माइनस 6 काई तो भाग होगा बताओ आप 3 नहीं चले अब ए चला 5 भर रहा बी चला 4 भर रहा 9 तो ये भर रहे पंद्रे एक खाली कर रहा तो कुल मिला के माइनस 6 तो हो रहा है तीनों एक साथ चले 3 बजे तो 3 बजे ये काम हो रहा 3 बजे से 3 बजे से ये काम सुरू 3 बजे से जो उन विचारों ने भरहा अब इसमें काम चलेगा इसमें काम चलेगा अब पूरे भरे हुआ था था नहीं पूरा भरह हुआ हुआ था नहीं इतना ही तो भर पाई अभी अब 3 चलगे अब 3 चलगे तो मैंने देखा कितना 140 मिनट में टेंक क्या माइनस मारा खाली होगा 140 मिनट में टेंक खाली होगा 140 मिनट में क्या हो 2 गंटा 20 मिनट बाद टेंक खाली हो जाएगा कितने बज़े से 2 गंटा 20 मिनट बाद 3 बज़े से तो उत्तर क्या आ गया कब खाली होगा 5 बज़ कर 20 मिनट पे पीएम पीएम क्योंकि अपराहन का मतलब होता है पूर्वाहन एम तो पांच बीस पीएम पर ये टेंक बिलकुल खाली हो जाएगा जो भी भरा भराया सब मिट जाएगा तो बात समझ में आई या नहीं आई देखो आसान थाई बस ये एक बजे का हिसाब यहां देख लेना थ तब तक उन्होंने क्या क्या किया है ठीक है भाई